हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Twitter को कैसे चलाया जाता है। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो Twitter जो अब x एप्लीकेशन हो चुका है, हम एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो इस एप्लीकेशन का होम पेज जो है ना कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। जैसे आप यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और यूट्यूब में नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे, जैसे कि हम नीचे की तरफ यहाँ पे आ रहे हैं, तो यूट्यूब में क्या होता है कि पूरी की पूरी वीडियो जो है हमको देखने को मिलती है। तो उसी प्रकार से जो है यहाँ पे Twitter पे अगर आप नीचे की तरफ आएंगे तो जिन लोगों ने जो है पोस्ट किया होगा तो यहाँ पे बहुत सारी पोस्ट जो है आपको देखने को मिल जाएगी। हमेशा जो है लगातार जो ये पोस्ट आती ही रहती है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे इसके होम पेज में जो है आपको केवल पोस्ट ही जो है देखने को मिलती है और साथ ही साथ जो वीडियो भी जो है देखने को मिल जाता है। किसी ने अगर अपने पोस्ट में वीडियो डाला होगा तो वीडियो देखने को मिल जाएगी, और किसी ने अगर इमेज डाला है या कुछ लिख कर डाला है तो वो सभी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। उसके बाद जो यहाँ पे बगल में जो है फॉलोइंग का ऑप्शन जो देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करेंगे तो जिन लोगों को आपने फॉलो किया है वो अगर कोई पोस्ट करते हैं तो उनकी पोस्ट जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। उसके बाद जो यहाँ पे ऊपर की तरफ एक लोगो दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे ऑप्शन जो है देखने को मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो है मैं आपको उन्हीं ऑप्शन के बारे में, उन्हीं चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको प्रोफाइल का ऑप्शन जो देखने को मिलेगा, ये वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना तो जो भी पोस्ट या जो भी ट्वीट आप करते हैं तो उन ट्वीट को जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए मैं क्या-क्या ट्वीट किया हूँ वो सभी ट्वीट जो है यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक। उसके बाद जो हम बैक आ जाते हैं, अब यहाँ पे जो है आपको होम का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, एक जो है यहाँ पे सर्च का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है। तो ये सर्च वाले ऑप्शन पे जो है आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको सर्च का ऑप्शन जो है देखने को मिलेगा। इस पे जो है आप किसी का भी नाम लिखकर उसको सर्च कर सकते हैं और उसको फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे नीचे की तरफ आपको ट्रेंडिंग का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, तो ये वाले ऑप्शन पे जो है आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि जो चीज़ जो है ट्रेंड चल रही है, जैसे कि ट्रेंडिंग वन में क्या चल रहा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बेट ऑन, यहाँ पे जो है hashtag bet on P A R I match ऐसे करके जो यहाँ पे हैशटैग चल रहा है, ठीक है। हैशटैग टू में जो है ट्रेंडिंग टू में जो है क्या चल रहा है, ट्रेंडिंग थ्री में हैशटैग आदिवासी हेयर ऑयल जो है ट्रेंडिंग थ्री में चल रहा है। तो ये सब जो हैशटैग हैं ये जो है ट्रेंडिंग में अभी चल रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद जो है आप ये देख सकते हैं कि ट्रेंडिंग में क्या चल रहा है, कौन सा हैशटैग जो है यहाँ पे चल रहा है।
उसके बाद जो है यहाँ पे आपको नीचे की तरफ और भी कई ऑप्शन जो है देखने को मिल जाते हैं, तो इनका जो है अधिकतर आदमी यूज़ ज़्यादा जो है नहीं करता है, ठीक। उसके बाद जो हम फिर से यहाँ पे होम पेज पे चले आते हैं, यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। और उसके बाद जो जैसे ही आप होम पेज पे आएंगे तो यहाँ पे एक प्लस का आइकन जो है देखने को मिलता है, तो ये वाले आइकन पे आपको कर देना है क्लिक। अभी यहाँ पे जो है हम थोड़ी बहुत जान लेते हैं। अगर आप Twitter में लाइव जाना चाहते हैं तो यहाँ पे गो लाइव का ऑप्शन जो देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके जो है आप Twitter पे लाइव जा सकते हैं। जैसे ही लाइव जाएंगे तो जिन लोगों ने जो है आपको फॉलो किया होगा उनके पास नोटिफिकेशन जाएगा कि आप लाइव आ चुके हैं और वो लोग जो है आपको लाइव देख सकते हैं और आप लाइव जो है जाके अपनी बातें रख सकते हैं, अपनी बातें बोल सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे स्पेस का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, तो स्पेस वाले ऑप्शन पे आप क्या कर सकते हैं कि आप एक ग्रुप बना सकते हैं। टॉपिक लिखना रहता है, मान के चलिए आपने लिखा ओलंपिक 2024, ये टॉपिक लिख दिया और आपने जो है ग्रुप बनाया और उसमें जो है अपने दोस्तों को जो है जोड़ दिया। तो वहाँ पे क्या होगा कि आप अपने दोस्तों से जो है बातें कर सकते हैं, लेकिन उसमें जो है आपका चेहरा नहीं दिखाई देगा। और उस टॉपिक पे जो है आप लोग बातें कर सकते हैं 2024 के बारे में कि हमको कितना सिल्वर सिल्वर मिला है, कितना जो है गोल्ड मिला है, कितना जो है हमको ब्रॉन्ज मिला है, ठीक है। तो ये जो है मेडल के बारे में आप वहाँ पे बात कर सकते हैं, या कोई भी एक टॉपिक के ऊपर जो है आप एक एक करके जो है वहाँ पे आपकी आवाज़ केवल आएगी और आपके दोस्तों की आवाज़ आएगी और आप उनके साथ जुड़ के उस बात पे जो है डिस्कस कर सकते हैं, उस पे जो है आप चर्चा कर सकते हैं। तो इस स्पेस का मतलब ये रहता है, यहाँ पे जो है केवल आपकी आवाज़ जाती है। उसके बाद जो है यहाँ पे फ़ोटो का ऑप्शन जो देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पे क्लिक करके आप अपने Twitter के अकाउंट में जो है अपनी फ़ोटो डाल सकते हैं, अपनी फ़ोटो को जो है पोस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करना रहता है, जैसे क्लिक करेंगे तो आपके गैलरी में जो भी फ़ोटो रहेंगे वो सभी फ़ोटो जो है यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और उन फ़ोटो को जो है आप यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करना रहता है, जो भी फ़ोटो रहती है आप उसको ऐड करिए। जैसे कि मेरे को ये फ़ोटो को डालना है तो इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे आपको कुछ भी लिखना है तो लिख कर इसको पोस्ट कर सकते हैं। तो ये फ़ोटो जो है आपके अकाउंट से जो है पोस्ट हो जाएगी और आपके जो फॉलोअर है उनको जो ये फ़ोटो दिखाई देगी। उसके बाद जो है हम इसको डिलीट कर देते हैं। यहाँ पे फिर से जो हम प्लस के आइकन पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे लास्ट में जो आपको पोस्ट का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, तो ये वाले ऑप्शन पे जो आपको कर देना है क्लिक। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप क्या कर सकते हैं कि आप जो है ट्वीट कर सकते हैं। ट्वीट का मतलब होता है पोस्ट। आप अगर कुछ बात रखना चाहते हैं तो वो चीज़ जो है यहाँ पे आप ट्वीट में जो है लिख कर, अपने टेक्स्ट में लिख कर, शब्दों में लिख कर जो है उसको पोस्ट कर सकते हैं। और ट्वीट लिखते कैसे हैं, ट्वीट करते कैसे हैं, तो उसके लिए जो है सबसे पहले तो आपको एक फ़ोटो ले लेनी है, या वीडियो भी अगर आप रखना चाहते हैं, डालना चाहते हैं, लगाना चाहते हैं तो वीडियो भी जो आप लगा सकते हैं। तो उसको लगाने के लिए जो है आप गैलरी में जा सकते हैं डायरेक्ट। अगर आप तुरंत जो है अपना कैमरा ओपन करके जो है वीडियो रिकॉर्ड करने वाले हैं तो ये वाला ऑप्शन जो देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मेरे पास एक फ़ोटो है, तो यहाँ पे जो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और हम थोड़ी सी नीचे की तरफ आते हैं और यहाँ पे जो हमने ये फ़ोटो सेलेक्ट कर ली है। ठीक, यहाँ पे जो है आप अगर चाहें तो वीडियो भी जो है सेलेक्ट कर सकते हैं, रख सकते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे आप अपने मन की बात जो भी लिखना चाहते हैं, जो भी पोस्ट करना चाहते हैं, वो पोस्ट जो है आप कर सकते हैं। जैसे प्रोटेस्टर रहते हैं जो आंदोलन करते हैं तो वो अपनी बात रखते हैं। अब किसी का फ़्लिपकार्ट में जो सामान गुम गया तो वो अपनी बात रखेगा कि हाँ भैया हमारा जो सामान है वो रिटर्न नहीं हो रहा है या गुम गया है, नहीं मिल रहा है, तो वो जो है अपना यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगाता है। और कोई प्रोटेस्टर है तो वो यहाँ पे अपना फ़ोटो या वीडियो लगा देता है। ठीक, तो उस प्रकार से जो है आप यहाँ पे फ़ोटो या वीडियो लगा सकते हैं। जैसे कि हमारे छात्र लोग रहते हैं और उनका रिज़ल्ट नहीं आ रहा है तो वो क्या डालते हैं, अपना रिज़ल्ट का फ़ोटो या कोई भी इमेज जो यहाँ पे लगा दिया कि हमारे जो इतने तारीख से जो है भर्ती स्टार्ट है और अभी तक जो है हमारा रिज़ल्ट नहीं आया है। तो इस प्रकार से जो है वो फ़ोटो या वीडियो आपको यहाँ पे लगानी रहती है। उसके बाद जो यहाँ पे लिखना रहता है, अब लिखते कैसे हैं, मान के चलिए मेरे को जो है यहाँ पे लिखना है कि 2024 का ओलंपिक बहुत अच्छा नहीं था। अब मैं जो है यहाँ पे लिख दिया हूँ अपनी पोस्ट। अब मान के चलिए मैं किसी को मेंशन करना चाहता हूँ, किसी को जोड़ना चाहता हूँ अपने पोस्ट में, किसी बड़े व्यक्ति को, जैसे कि कितने लोग जो है नेता लोग को जोड़ते हैं, अभिनेता लोग को जोड़ते हैं, तो उनको जोड़ते कैसे हैं। उस उनको जोड़ने के लिए सबसे पहले तो आपको कीबोर्ड में चले जाना है और इसमें एट the rate लिखना है और लिखने के बाद जो है उनका नाम यहाँ पे टाइप करना है। और ध्यान रखिएगा उनका नाम जो रहेगा वो अंग्रेज़ी में ही रहना चाहिए, क्योंकि अधिकतर लोगों का नाम जो है यहाँ पे अंग्रेज़ी में ही रहता है, या उनके प्रोफाइल में जाकर उनका नाम सर्च करके जो है चेक कर लेना है। तो मैं जो यहाँ पे नरेंद्र मोदी जी को जो है यहाँ पे टैग करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि नरेंद्र मोदी जी का जो है यहाँ पे एन ए आर ई लिखते ही यहाँ पे नरेंद्र मोदी जी का अकाउंट दिखाई दे रहा है और अकाउंट के सामने जो है यहाँ पे ब्लू टिक दिखाई दे रहा है। तो इनको जो है मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक, तो ऐसे ही अगर आप किसी दूसरे नेता को या अभिनेता को या किसी बड़े हस्ती को जो है अपने ट्वीट के साथ जो है टैग करना चाहते हैं, उनको अपने ट्वीट के साथ जोड़ना चाहते हैं, तो कुछ इस प्रकार से जो है आप उनको जोड़ सकते हैं। जोड़ने के बाद जो आपको लिखना क्या रहता है, अब आपको जो भी चीज़ लिखना है उसको जो है आप कंप्लीट कर दीजिए। ऐसा, चलिए मैं हिंदी में ही टाइप करता हूँ, ऐसा ही चलता रहा तो क्या होगा, ये मैं लिख देता हूँ, ठीक है। अब लिखने के बाद जो है आपको हैशटैग लगाना रहता है। अब जैसे कि हैशटैग मेरे को लगाना है ओलंप पेरिस 2024, ठीक है, मैंने यहाँ पे लगा दिया। तो कितने लोग क्या करते हैं कि अपना हैशटैग लिख कर रखे रहते हैं कि मेरे को जो ये हैशटैग ट्रेंड करवाना है, और जितने लोग जो है ज़्यादातर ये हैशटैग लगा के कोई भी पोस्ट करेगा तो ये हैशटैग जो है यहाँ पे ट्रेंडिंग में जाएगा। जो अब मैं आपको पहले दिखाया था कि सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करके जो है हम जाके देख सकते हैं कि ट्रेंडिंग में क्या चल रहा है। तो बहुत सारे लोग जो है ना अगर एक साथ जो है हैशटैग लगा करके और पोस्ट करते हैं तो उनका जो हैशटैग रहता है, जो भी हैशटैग लगा के जो वो पोस्ट करेंगे वो सेम हैशटैग रहेगा तो वो ट्रेंडिंग में चला जाता है। तो कुल मिलाकर इस तरीके से जो आपको यहाँ पे पोस्ट लिखनी रहती है, ट्वीट लिखना रहता है, और लिखने के बाद जो है इसको पोस्ट कर देना है। पोस्ट करने के लिए जो यहाँ पे पोस्ट वाला ऑप्शन रहता है, इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये जो हमारी पोस्ट है वो यहाँ से जो है हमने यहाँ पे कर दी है। और पोस्ट देखने के लिए जो है फिर से आपको यहाँ पे आपको करना रहता है क्लिक। क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना रहता है, और जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि आपकी पोस्ट जो है यहाँ से जा चुकी है। यहाँ से हमने जो है कर दिया है, चौदह सेकेंड हुए हैं, ठीक है। तो दोस्तों कुल मिलाकर इस तरीके से जो है आपको पूरा Twitter को जो है चलाना रहता है, ऐसे जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वीडियो में केवल इतना ही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। कोई भी मन में सवाल रहता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं।